कभी लिखते हुए डर नहीं लगता था। ये नहीं लगता था कि मेरी हत्या हो जाएगी। ये नहीं लगता था कि मेरे घर पर चरस, गांजा, अफीम, शराब रख के मुझे गिरफ्तार करवा लिया जाएगा, मेरे घर से हथियार बरामद कर लिया जाएगा और कोई भी सड़क छाप गाड़ी में किसी पार्टी का झंडा लगाकर घूमता हुआ भोंपू आपको धमका कर चला जाएगा। लेकिन आज तो दबाव ये है कि हो सकता है कि आपको भाजपा के का एक विधायक तक आपके चैनल को, आपके अखबार को फोन करके कह दे कि नहीं, ये नहीं होना चाहिए। मैं तो कहता हूं कि स्क्रिप्ट ही लिखी जा रही है वहीं से। हर एक टीवी चैनल के एंकर के व्हाट्सएप में एक सुबह मैसेज आता है कि ये लाइन लेनी है आपको शाम को डिबेट में। हमारे लीडर्स मान कर बैठे हैं कि वो भगवान टाइप की कोई चीज़ हो गए हैं, और जब आप लीडरशिप जब कंफ्यूज्ड होता है तो उसको लपकने के लिए तो ये बैठे ही हुए हैं मंदिरों में, मठों में, नागपुर में, आरएसएस में, वो लपक लेते हैं कट से। पॉलिटिक्स का मतलब या सत्ता का मतलब केवल एक आ, सत्ता परिवर्तन थोड़ी होता है, कोई सरकार थोड़ी है सामाजिक बदलाव, कोई झंडा थोड़ी है, कोई नारा थोड़ी है। वो तो हर एक आदमी की ज़िंदगी में से झांकना चाहिए कि अपने आसपास भी ऐसे ही लोगों की टोली रखते हैं जो उनको बताते रहते हैं कि सर आप ही पेरियार हैं, आप ही बुद्ध हैं, आप ही अंबेडकर हैं, और उनको ये महसूस होने लगता है कि धीरे धीरे मैं ही हूँ। वो तो चुनाव का नतीजा आता है तो पता चलता है कि मैं तो कहीं था ही नहीं। वो भारतीय जनता पार्टी की वैचारिकी को अपने पाले में खींचना चाहते हैं, वो साबित करना चाहते हैं कि मैं ज़्यादा ब्राह्मणवादी हूँ। अच्छा, आप अंबेडकर की बात करेंगे, हम अंबेडकर की मूर्ति लगा देंगे और बाहर एक पंडित बिठा देंगे, फिर आपको अंबेडकर पर माला चढ़ाने के लिए आपको एक पंडित से पूछ के जाना पड़ेगा। एक लीडर का नाम बताइए उत्तर प्रदेश के चुनाव में जिसने कहा हो कि हम परशुराम की मूर्ति नहीं लगाएंगे। जो लोग बोल रहे हैं उनको लीडर नहीं माना जा रहा है, माना जा रहा है कि वो बकवास किस्म की कोई बात कर रहे हैं किनारे बैठकर, उनके साथ सौ दो सौ हजार लोग हैं और उनको उन्हीं लोगों ने जिनका काम था यह करना दरकिनार कर दिया।
बिल्कुल, ये बड़ी बात है। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। हुँ।
तो आप बहुत शातिराना तरीके से अल्टीमेटली जाकर उसी खांचे में फिट हो जाना चाहते हैं जिसके खिलाफ आप लड़ने चले थे। तो जब शत्रु ही आपका सबसे प्यारा मित्र हो जाए तो आप लड़ेंगे कैसे? ऐसा नहीं हो सकता है कि आप आधा पाखंड रखें और आधा छोड़ दें। या तो आप संपूर्ण पाखंडी हैं और नहीं तो आप पाखंड मुक्त हैं। इसमें बीच का कोई मामला नहीं है, क्योंकि बुनियादी तौर पर आप पाखंडी हैं और ये बात दूसरी तरफ के लोगों को पता है। केवल आपको थोड़ा सा लालच देना है या थोड़ा मोटिवेट करना है। कि आज भी बिहार की राजनीति से आप लालू यादव को माइनस करके बात नहीं कर सकते। आज उत्तर प्रदेश में वो स्थिति नहीं है, आज मध्य प्रदेश में वो स्थिति नहीं है, आज महाराष्ट्र जो कि अंबेडकर साहब की ज़मीन रही है वहाँ ये स्थिति नहीं है।
नहीं। नहीं।
तो ये स्थिति इसलिए नहीं है कि हमारी जो लीडरशिप थी और जिस पर हमने आंख बंद करके भरोसा किया था वो धोखेबाज निकले। हम लोगों को भी पूछना पड़ेगा कि नेता तुम्हारी पॉलिटिक्स क्या है, तो पहले ये बताओ फिर वोट की बात करो।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। और इनका नाम है नवीन कुमार। ये शब्द अक्सर आप Article 19 चैनल की शुरुआत में सुनते होंगे, किसी परिचय के मोहताज नहीं है, बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। National Janmat के स्टूडियो में उनसे ये बात कर रहा हूँ कि मुझे कल जाना है छत्तीसगढ़, उनको जाना है नागपुर। तो सवाल यह है कि जब कार्यक्रमों की संख्या इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, लोग कह रहे हैं कि लोगों में तार्किक वैज्ञानिक दृष्टिकोण बढ़ गया है, ऐसे समय में अरविंद केजरीवाल जैसे लोगों की हिम्मत कैसे पड़ जा रही है कि नोटों पर वो देवी देवताओं के चित्रों की बात कर दे?
मुझे लगता है कि एक विशियस सर्किल है, एक ट्रैप है, जिसमें आप जिस भी खाने में गिरेंगे वो बात संघ की वैचारिकी की होगी और वो बात आपको ब्राह्मणवाद के ऊपर जाकर ही करना होगा। मसला क्या है? मसला क्या है कि जब आप कहते हैं कि हम अंबेडकरवाद की बात करेंगे या आप कहेंगे हम पेरियार की बात करेंगे, करेंगे बोले अच्छा आप अंबेडकर की बात करेंगे, हम अंबेडकर की मूर्ति लगा देंगे और बाहर एक पंडित बिठा देंगे, फिर आपको अंबेडकर पर माला चढ़ाने के लिए आपको एक पंडित से पूछ के जाना पड़ेगा। तो हमारे नेताओं में या कहिए मुख्य धारा के जो नेता हैं उनके भीतर इतनी वैचारिक समझ नहीं है, या कहें कि या तो वो इतने होशियार हैं कि वो मानते हैं कि लोगों की समझ में ये बात आ नहीं रही है। ये वो भी जानते हैं कि नोट पर लक्ष्मी और गणेश की मूर्ति छापना ये संभव नहीं है, ये वो इतने मतलब कमअक्ल नेता नहीं है, लेकिन वो जानते हैं कि ये बोलने का मतलब क्या होता है। वो भारतीय जनता पार्टी की वैचारिकी को अपने पाले में खींचना चाहते हैं, वो साबित करना चाहते हैं कि मैं ज्यादा ब्राह्मणवादी हूं। क्योंकि देखिए केजरीवाल आरक्षण के बारे में क्या सोचते हैं या सोशल मूवमेंट्स के बारे में क्या सोचते हैं, सोशल जस्टिस के बारे में क्या सोचते हैं, किसी को कुछ नहीं पता है। लेकिन इस बारे में समूचा हिंदुस्तान जानता है कि वो नोट पर मूर्ति छपवाने के बारे में, लक्ष्मी गणेश छपवाने के बारे में क्या सोचते हैं। तो ये झांसे में लाने वाली बात है, लेकिन अब ये सब चीज़ें बचकानी लगती हैं।
अच्छा, क्या लगता है आपको, जनता तैयार नहीं है या तथाकथित सामाजिक न्याय और बहुजनवाद के पुरोधा तैयार नहीं है?
नहीं देखिए, मैं बहुत डेमोक्रेटिक आदमी हूँ, मैं कोई भी कसूर जनता के माथे पर डालने के लिए तैयार नहीं हूँ, क्योंकि ये नेताओं की जिम्मेदारी है कि आप जनता को तैयार करें।
बिल्कुल।
ऐसे तो फिर आप कहते रहते कि सती प्रथा का विरोध कैसे होगा, जनता तैयार नहीं है। आप कह सकते थे कि लड़कियों की पढ़ाई कैसे होगी, जनता तैयार नहीं थी, जनता तैयार, पर्दे में रखे रहो। लेकिन नेताओं ने तैयार किया, आपने उसके लिए जमीन तैयार की, उसके लिए आपने आधार बनाए। तो ये आज के नेताओं की ये जिम्मेदारी थी।
पॉलिटिक्स का मतलब या सत्ता का मतलब केवल एक आ, सत्ता परिवर्तन थोड़ी होता है कि इस पार्टी की सर कोई सरकार थोड़ी है सामाजिक बदलाव कोई झंडा थोड़ी है कोई नारा थोड़ी है वो तो हर एक आदमी की ज़िंदगी में से झांकना चाहिए कि आप पहले जैसे राजेंद्र यादव हमेशा कहते थे कि देखो एक बार क्या हुआ कि उन्होंने एक सभा बुलाई और उसका उन्होंने विषय रखा युवा और उसमें सब साठ साल से ऊपर के लोग थे। तो मैंने पूछा कि राजेंद्र जी ये क्या चक्कर है? आपने युवा पर सम्मेलन बुलाया है और आपने सब सीनियर सिटीजन्स को बुला लिया। उन्होंने कहा युवा के बारे में तुम क्या सोचते हो? मैंने बोला युवा का मतलब तीस साल का पच्चीस साल का चालीस साल का हार्डली। उन्होंने कहा नहीं, युवा का मतलब होता है कि आप यथास्थितिवाद से लड़ना चाहते हैं कि नहीं। आप नब्बे साल की उम्र में भी यथास्थितिवाद से लड़ रहे हैं, जैसे हम हैं वैसे नहीं रहना है, तब आप युवा हैं। इस चक्कर में कुछ हो सकता है गलतियाँ हो, लेकिन प्रोसेस ही वही है। जब तक कि आप गलतियाँ करेंगे नहीं तब तक कोई नई चीज आएगी नहीं। हमारे लीडर्स मान कर बैठे हैं कि वो भगवान टाइप की कोई चीज हो गए हैं, एक आदर्शवाद की स्थिति, उनसे कोई गलती नहीं होनी चाहिए। इस चक्कर में वो कोशिश ही नहीं करते हैं, और जब कोशिश नहीं करते हैं तो कंफ्यूजन पैदा होता है, और जब आप लीडरशिप जब कंफ्यूज होता है तो उसको लपकने के लिए तो ये बैठे ही हुए हैं मंदिरों में, मठों में, नागपुर में, आरएसएस में, वो लपक लेते हैं कट से। उनके लिए आप एक आसान सी स्थिति पैदा कर रहे हैं और परोस कर दे रहे हैं दे रहे हैं अपनी पॉलिटिक्स को।
जहाँ सबसे ज़्यादा सामाजिक न्याय की, बहुजनवाद की, अंबेडकरवाद की बात होती है, पूरे उत्तर भारत में नजर आता है एक भी कि लड़ता हुआ दिख रहा हो कि हम सत्ता से टकरा रहे हैं, लड़ रहे हैं।
एक लीडर का नाम बताइए उत्तर प्रदेश के चुनाव में जिसने कहा हो कि हम परशुराम की मूर्ति नहीं लगाएँगे।
हाँ बिल्कुल।
हम्म, बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश तक नहीं है।
स्थापित में तो कम से कम कोई नहीं है।
जो लोग बोल रहे हैं उनको लीडर नहीं माना जा रहा है, माना जा रहा है कि वो बकवास किस्म की कोई बात कर रहे हैं किनारे बैठकर, उनके साथ सौ दो सौ हजार लोग हैं और उनको उन्हीं लोगों ने जिनका काम था यह करना दरकिनार कर दिया।
बिल्कुल, ये बड़ी बात है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
एक तो आप करेंगे नहीं, कोई दूसरा कर रहा है तो आप उसको एक नॉलेज नहीं करेंगे। एक नॉलेज न करने तक भी चलेगा। बात तो यहां तक जाती है कि आप हैरस करना शुरू करते हैं कि आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं, आप भ्रम पैदा कर रहे हैं, आप लोगों को भड़का रहे हैं। देखिए, जो नारा दिया था मान्यवर कांशीराम ने, उधर जो नारा दिया था बाबू जगदेव ने, या जो नारा दिया था कर्पूरी ठाकुर ने, उन नारों को भुलाकर अगर आप कोई सोच रहे हैं कि कोई बहुजन मूवमेंट खड़ा कर लेंगे या कोई हम आंदोलन खड़ा कर लेंगे, कोई सामाजिक बदलाव ले आएंगे, सोशल जस्टिस की कोई बात कर लेंगे, तो या तो आप बहुत इनोसेंट हैं, बहुत भोले हैं, और नहीं तो आप बहुत शातिर हैं।
तो मैं इनोसेंट मानने को तैयार नहीं हूँ कि आज की तारीख में कोई भी लीडरशिप इतनी इनोसेंट नहीं है जिसकी समझ में नहीं आए कि वो क्या कर रहा है और उसका क्या मतलब होता है। तो आप बहुत शातिराना तरीके से अल्टीमेटली जाकर उसी खांचे में फिट हो जाना चाहते हैं जिसके खिलाफ आप लड़ने चले थे। तो जब शत्रु ही आपका सबसे प्यारा मित्र हो जाए तो आप लड़ेंगे कैसे? नहीं लड़ सकते।
मैंने एक चीज ये समझी, उत्तर भारत में एक परसेप्शन बना दिया गया है कि पाखंड विरोध छोड़ दीजिए, पाखंड की गुलामी किए बिना हम राजनीति में सस्टेन ही नहीं कर सकते।
नहीं, ये तो मुझे लगता है कि इससे बकवास बात कुछ हो नहीं सकती। ये तो बेसिक है। पाखंड की गुलामी छोड़ना तो सबसे बुनियादी चीज है। मुझे बहुत लोग मतलब कोचते हैं, मेरी बहुत आलोचना करते हैं क्योंकि बिहार में छठ बहुत पवित्र त्यौहार माना जाता है, आप उसको नहीं क्रिटिसाइज करते हैं। लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप करवा चौथ मानेंगे, छठ मानेंगे और करवा चौथ नहीं मानेंगे, ये नहीं चलेगा। हर एक चीज आपको छोटी छोटी चीजों पर डाइल्यूट नहीं होना है, इस सिर्फ इस वजह से कि आपको कोई चीज अच्छी लग रही है और सदियों से अच्छी लगती है। तो सदियों से तो हम देखते आ रहे हैं कि हमारा समाज लड़कियों का शोषण करता चला आ रहा है। हाँ, महिलाओं का काम घर में खाना बनाना है। हाँ, ये ये चीजें अच्छी लग रही हैं समाज को, लेकिन ये अच्छी क्यों लगती है? क्योंकि एक निहायत मेल शोविनिस्ट, पुरुषवादी, मर्दवादी समाज में हम लोग रहते हैं, जहां हमारी ट्रेनिंग नहीं है बराबरी पर किसी को देखने का। तो आप बराबरी पर जब खुद किसी को नहीं देख रहे हैं, तो जब आप अपने घर से नहीं शुरू कर रहे हैं बराबरी और बाहर आप ढूंढ रहे हैं, तो ये जो आप कह रहे हैं ना कि नहीं ये जो है पाखंडवाद से मुक्ति के बगैर चीजें चल जाएंगी, ये नहीं चलेंगी।
नहीं चलेंगे।
क्योंकि इस अगर जिस जिस, जिस समय आप पाखंड का विरोध शुरू करते हैं और हर स्तर पर विरोध बंद करते हैं, ऐसा नहीं हो सकता है कि आप आधा पाखंड रखें और आधा छोड़ दें। या तो आप संपूर्ण पाखंडी हैं और नहीं तो आप पाखंड मुक्त हैं। इसमें बीच का कोई मामला नहीं है। लेकिन जैसे ही आप बीच की कोई लकीर खींचनी शुरू करते हैं, दूसरी तरफ के लोग बहुत आसानी से आपको लपक लेते हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर आप पाखंडी हैं और ये बात दूसरी तरफ के लोगों को पता है। केवल आपको थोड़ा सा लालच देना है या थोड़ा मोटिवेट करना है। देखिए, लालू यादव का एग्जाम्पल हमारे सामने है, उन्होंने बहुत बड़ी कीमत चुकाई सिर्फ और सिर्फ सोशल जस्टिस की। हाँ, आज वो जेल में रहे, जमानत पर बाहर है, उनकी सेहत बहुत गिरती चली गई और मैं हमेशा कहता हूं कि उनको मारने की कोशिश की गई। वो सिर्फ इस वजह से है कि वो इन चीज़ों के खिलाफ थे, न केवल ज़ुबानी तौर पर बल्कि दिल से भी। उनकी कुछ चीज़ें उन, उस पर बहस हो सकती है, लेकिन बावजूद इसके अपनी बुनियाद से उन्होंने समझौता नहीं किया। तो ये तो सबक है ना हमारे इस पीढ़ी के नेताओं के लिए कि आप, और उस उसकी वजह यह है कि आज भी बिहार की राजनीति से आप लालू यादव को माइनस करके बात नहीं कर सकते हैं। आज उत्तर प्रदेश में वो स्थिति नहीं है, आज मध्य प्रदेश में वो स्थिति नहीं है, आज महाराष्ट्र जो कि अंबेडकर साहब की ज़मीन रही है, वहाँ ये स्थिति नहीं है।
नहीं।
तो ये स्थिति इसलिए नहीं है कि हमारी जो लीडरशिप थी और जिस पर हमने आँख बंद करके भरोसा किया था, वो धोखेबाज निकली। तो जब तक कि आप अपनी धोखेबाज लीडरशिप को धोखेबाज कहना नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि आप किसी का जो है मल ढकते रहें और उससे सुगंध की उम्मीद करते रहें, ये नहीं हो सकता। आप मल को ढक देंगे तो वो बदबू ही आएगी, उससे खुशबू नहीं आ सकती है। तो आप कारपेट के नीचे चीज़ों को दबाकर नहीं चल सकते। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले दिनों में कोई ऐसी लीडरशिप आएगी या बहुत सारी लीडरशिप आएगी जो वाकई ईमानदार, ईमानदारी से चाहते होंगे कि एक अच्छा बदलाव आना चाहिए सोशल जस्टिस के हक में।
हम दोनों ही लोग पत्रकारिता से अलग हट करके अपना अपना संस्थान आगे बढ़ा रहे हैं। मैं आपके माध्यम से जानना चाहता हूं कि जो लोग तारीफ़ करते हैं, तारीफ़ झोले भर के मिलती है, आपको भी मिलती है, हमें भी मिलती है, क्या लोग वास्तव में इस बात के लिए तैयार हैं कि अपना मीडिया एक खड़ा होना चाहिए? लगता है वो भाव उतना तेजी से है लोगों के अंदर?
देखिए, ये जो अपना मीडिया खड़ा होना चाहिए, मुझे आज तक एक आदमी नहीं मिला, और सिर्फ मैं दलितों बहुजनों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सवर्णों की भी बात कर रहा हूँ। बहुत सवर्णों का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, और मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि उनको भी जोड़ने की ज़रूरत है, क्योंकि मुझे तो कई बार लगता है कि कुछ सवर्ण तो ऐसे हैं जो दलितों से ज़्यादा मुक्त हो चुके हैं।
मुझे मिले कल एक आजमगढ़ में मिले।
हाँ, मुझे तो एक ब्राह्मण मिले और उन्होंने कहा कि मैंने तो जनेऊ तोड़ दिया।
हम्म।
तो वो इन लोगों को जोड़ने की ज़रूरत है। जहां तक बात है कि अपना मीडिया खड़ा होना चाहिए, हाँ, इस पर एका है, इस पर लाखों लोग एक तरीके से सोचते हैं, लेकिन ये मिशन के तहत होना चाहिए, हवा हवा में नहीं। जब जब कोई मिशन के तहत बैठकर कोई वैचारिकी बनेगी, उस पर गंभीरता से आगे बढ़ने के लिए रास्ता, और पैसे की कमी नहीं आएगी। मेरा पूरा विश्वास है कि जिस दिन ईमानदारी से एक आदमी भी इसको मिशन बना लेगा ना कि नहीं हमको ये कर देना है, वो कर देगा। इसमें दो साल लगेगा, पाँच साल लगेगा, चार साल लगेगा, ये एक अलग सवाल हो सकता है। देखिए, अगर बिना किसी मकसद के, बिना किसी आ, साफ इरादे के अगर कोई अखबार दस लाख कॉपी बेच रहा है, कोई पाँच लाख कॉपी बेच रहा है, पूरे फांसीवादी फॉर्मूले के साथ हिंदी के सारे चैनल चलते जा रहे हैं, तो एक साफ नीयत के साथ, ईमानदार नीयत, क्योंकि मेरा अभी भी मानना है कि इस देश में ज़्यादा आबादी उन लोगों की है, ज़्यादा संख्या उन लोगों की है जो चाहते हैं कि न्याय हो, जो चाहते हैं कि शोषण न रहे, जो चाहते हैं कि आदमी और आदमी बराबर हो। तो अगर आप मार्केटिंग के भी हिसाब से सोचें, बाजार के भी हिसाब से सोचें कि अगर इस देश में ज़्यादातर लोग दंगा फसाद नहीं चाहते हैं, ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि आदमी और आदमी बराबर होने चाहिए, जातीय व्यवस्था नहीं होनी चाहिए, तो इसका मतलब ये है कि इसके लिए मानस तो तैयार है, लेकिन इस वैचारिकी को स्थापित करने की कोशिश नहीं हुई है। और अगर किसी ने कोशिश की है तो उस पर लोगों ने भरोसा नहीं किया है। तो एक ऐसे भरोसेमंद आदमी की, संस्थान की या समूह की ज़रूरत है जिस पर वाकई लोग भरोसा कर सकें कि ये लोग हमारे लिए एक मीडिया खड़ा करेंगे।
पूरे देश में जा रहे हैं आप, कार्यक्रमों की निश्चित तौर पर संख्या भी बढ़ी है, तमाम महापुरुषों की जयंतियाँ से लेकर संविधान दिवस, ये सब की संख्या बढ़ी है। तो उस रिजल्ट को लोग केवल चुनाव से जोड़ते हैं, तो क्या हो रहा है इस तरह के कार्यक्रमों में जाने से और ये सब जो गैदरिंग हो रही है चली कहाँ जा रही है, जागरूकता किस तरफ जा रही है?
नहीं, मैं ये नहीं मानता। चुनाव लोकतंत्र का एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, सरकार बदलना एक बहुत छोटा सा हिस्सा है। ये पिछले 10-12 साल में, 8 साल में हम लोग को समझाया गया है कि राजनीति का मतलब और लोकतंत्र का मतलब चुनाव होता है। नहीं, हर लोकतंत्र जो है बदलाव के लिए आगे बढ़ता है। आज से 70 साल पहले हम जैसे थे, आज आज हम वैसे नहीं हैं। संविधान जो कि सबसे पवित्र ग्रंथ है भारत का, उसमें 100 से ज़्यादा बदलाव हो चुके हैं। तो इस डॉक्यूमेंट एक लिविंग डॉक्यूमेंट है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, एक जीवंत दस्तावेज है। जब उसमें बदलाव हो सकता है तो हमारे भीतर बदलाव के लिए तो बहुत समय चाहिए। तो जो हम लोग इधर उधर जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, कुछ लोग गालियां भी देते हैं, बावजूद इसके सुनते हैं, तो इसका मतलब ये है कि कम से कम लोग बदलने के बारे में सोच तो रहे हैं। अगर उन्होंने बदलने के बारे में सोचना भी शुरू कर दिया तो ये हमारी सफलता है। मुझे लगता है कि हम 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 लोगों की जो पहुंच है वो बहुत कम लोगों तक है, जितनी होनी चाहिए और जितनी तादाद है हमारे लोगों की उसमें बहुत कम लोगों तक हम पहुंच पाते हैं। बावजूद इसके अगर आपको हवाई अड्डों पर, रेलवे स्टेशनों पर, हाट बाज़ार में लोग पहचान रहे हैं और आपको कह रहे हैं कि आप जो काम कह रहे हैं, कर रहे हैं, वो बड़ा अच्छा काम है और वो हमको पसंद आता है, तो इसका मतलब ये है कि हम जो बात करना चाहते हैं वो उसी फॉर्म में लोगों तक पहुंच रही है। तो ये बहुत बड़ा बदलाव है और ये काम हम ही कर सकते हैं। अगर हम सोच लें कि ये काम कोई अखबार कर लेगा, नहीं करेगा। अगर हम सोचें कोई टीवी चैनल कर लेगा, digital platform main stream media house का कर लेगा, नहीं करेगा। तो चाहे जब भी हो ये काम और चाहे जिस स्तर पर हो, हो सकता है हम दो लोगों तक पहुंचते हों, लेकिन उस उन दो लोगों तक भी हम ही पहुंच सकते हैं। ये इसका बड़ा कंट्रीब्यूशन है और इसका कोई विकल्प नहीं है।
नहीं। कांग्रेस के समय में भी आप बड़े संस्थानों में काम किए, बीजेपी जब आई सरकार में तब भी आप बड़े संस्थानों में काम किए। सब कहते हैं कि जिसकी सत्ता रहती है वो पत्रकारों को थोड़ा सा दबाती है। दोनों में मूल अंतर क्या समझ में आया कांग्रेस और बीजेपी में?
जो बुनियादी अंतर है वो अंतर ये है कि कांग्रेस की हुकूमत में कभी लिखते हुए डर नहीं लगता था।
ये नहीं लगता था कि मेरी हत्या हो जाएगी।
हम्म।
ये नहीं लगता था कि मेरे घर पर चरस, गांजा, अफीम, शराब रख के मुझे गिरफ्तार करवा लिया जाएगा, मेरे घर से हथियार बरामद कर लिया जाएगा और कोई भी सड़क छाप गाड़ी में किसी पार्टी का झंडा लगाकर घूमता हुआ भोंपू आपको धमका कर चला जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
कभी उस रिजीम में सोचिए कि उसमें जब बॉम्बे अटैक हुआ और शिवराज पाटिल गृह मंत्री थे, हम लोगों ने लिखा कि ये आदमी दिन भर में तीन कपड़े कैसे बदल सकता है।
हाँ, बिल्कुल। कपड़े बदल रहे हैं, बिल्कुल।
आज आपका प्रधानमंत्री हवाई जहाज में बैठ के पांच कार्यक्रम में जाता है, पांच बार कपड़े बदलता है।
हैसियत नहीं है।
आज आपका प्रधानमंत्री गुजरात के मोरबी में हादसा होने के बाद भी कपड़े बदलता रहता है, चुनावी सभाएं करता रहता है। हाँ,
उस समय ये शर्म थी कि शिवराज पाटिल से इस्तीफा ले लिया जाता है, ये भी शर्म थी, वो भी खत्म है।
बिल्कुल इस्तीफा ले लिया गया। ये तो ये मीडिया की ताकत थी और हमको किसी ने नहीं कहा कि ये नहीं करना है।
हाँ।
दबाव रहा होगा, बिल्कुल रहा होगा, लेकिन आज तो दबाव ये है कि हो सकता है कि आपको भाजपा के का एक विधायक तक आपके चैनल को, आपके अखबार को फोन करके कह दे कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, और आपका संपादक दबाव में आए और वो दबाव में आता है। तो हर चीज, मैं तो कहता हूं कि स्क्रिप्ट ही लिखी जा रही है वहीं से।
हम्म।
पहले क्या होता था कि वहां से रिक्वेस्ट किया जाता था कि ये खबर हट सकती है क्या, या थोड़ा डाइल्यूट किया जा सकता है क्या। आज तो ये है कि आपको ऐसे हर एक टीवी चैनल के एंकर के व्हाट्सएप में एक सुबह मैसेज आता है कि ये लाइन लेनी है आपको शाम को डिबेट में, और पूरा चैनल उसी लाइन पर चलने लगता है। तो बुनियादी अंतर ये है। अगर ऐसा आप सोचो कि अब कैसे लोग महंगाई को जस्टिफाई कर रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल।
हाँ, लोग कह रहे हैं कि मोदी जी की वजह से थोड़ी महंगाई, और महंगाई तो देश के लिए अच्छी है। मतलब यहां तक लोग कहने लगे, जिन लोगों को प्याज महंगा लगता था और सिलेंडर महंगा लगता था चार सौ बत्तीस रुपए का, वो आराम से बारह सौ रुपए को जस्टिफाई कर रहे हैं। तो ये फर्क है, और लोग कह नहीं रहे हैं कि चीजें महंगी हो गई हैं। ऐसा आज से पहले नहीं हुआ कि आप, आपके सिस्टम में कोई नेता आपके क्रिटिसिज्म से परे हो जाए, कोई नहीं हुआ आज तक। नरेंद्र मोदी पहले शख्स हैं जिसके खिलाफ आप बोल नहीं सकते हैं, आप लिख नहीं सकते हैं, आप आवाज नहीं उठा सकते हैं। अमित शाह के खिलाफ आप नहीं लिख सकते हैं, नहीं बोल सकते हैं। इसका ऐलान भले नहीं हुआ हो, लेकिन सच ये है कि हम आपातकाल से बुरे दौर में हैं।
हम्म।
आडवाणी ने कहा था ना कि मिसेस गांधी ने तो आपको घुटनों के बल चलने के लिए कहा, झुकने के लिए कहा था, आप तो रेंगने लगे। तो आज लोग रेंग नहीं रहे हैं, आज लोग तलवा चाट रहे हैं, लिटरली चाट रहे हैं। और वो कितना खिलाफ है कि आप, आपको याद है कभी कि आज से पहले, मतलब इस रिजीम से पहले किसी ने इतने संगठित तरीके से चलाया हो कि जेएनयू बंद कर देना चाहिए, जामिया बंद कर देना चाहिए, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बंद, मतलब देश की सेंट्रल यूनिवर्सिटी, सरकार की अपनी जो सर्वे रिपोर्ट है वो कहती है कि जेएनयू, जामिया और अलीगढ़ देश के सबसे पांच बेहतर विश्वविद्यालयों में से हैं, और आपके नेता कहते हैं कि उसको बंद कर देना चाहिए।
हम्म। हाँ, बताइए। हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बंद क्यों कर देना चाहते हैं? इसलिए नहीं बंद कर देना चाहते हैं कि वो लोग राष्ट्रवाद के किसी फॉर्मूले के खिलाफ जा रहे हैं, इसलिए नहीं करना चाहते हैं कि वो उनके किसी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में वो फिट नहीं साहब, वो इसलिए बंद कर देना चाहते हैं कि आपको पता है कि ये संस्थान अभी भी बेहद सस्ते हैं। वहाँ बिहार, उत्तर प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु से आकर चालीस रुपए की रसीद कटाकर कोई दलित पिछड़ा आदिवासी आकर पीएचडी की डिग्री लेकर चला जाता है। आपको दलित आदिवासी पिछड़ा पढ़ता हुआ नहीं चाहिए, पसमानदा पीएचडी नहीं चाहिए, इसलिए आप कहते हैं कि इन यूनिवर्सिटीज़ को बंद कर दीजिए और इसलिए ये संगठित अभियान चलाया जाता है। आज से पाँच साल दस साल बाद अब अब देख लीजिए कि किस तरीके का पैटर्न है।
हम्म।
ये पाँच साल बाद समझ में आएंगी चीज़ें कि हमारे दलित आदिवासी और पसमानदा पिछड़ों को कैसे रोका जा रहा है, और तब समझ में आएगा कि किस ट्रैप में हम राष्ट्रवाद के नाम पर फंस गए थे।
मुझे एक बात और लगती है कि विपक्ष ये चाहता है कि ये बीजेपी के खिलाफ जो चीज़ें हैं उनको सुन करके हमें वोट दे दो, हम तुमसे कोई आश्वासन नहीं करेंगे, बस केवल वो वहां के खिलाफ हो इसलिए तुम हमारे पास आ जाओ।
नहीं देखिए, ये असली बीजेपी और नकली बीजेपी और असली आरएसएस नकली आरएसएस की लड़ाई नहीं चल सकती है।
हम्म, बिल्कुल।
लोग असली के साथ जाएंगे, है ना?
हाँ बिल्कुल।
तो अगर हमको छोटा रिचार्ज नहीं चाहिए ना, जब बड़ा रिचार्ज अवेलेबल है तो क्लियर कट रहो।
क्लियर कट रहो। हम्म।
तो और इसी आप आप देखिए कि पिछले दस साल से अगर बीजेपी लगभग अजेय बनी हुई है, या गुजरात में तो मतलब 25 साल मान लीजिए, बाकी मध्य प्रदेश को देख लीजिए, बिहार में अभी गफलत की वजह से चीज़ें गड़बड़ हो गई, तो इसकी वजह क्या है?
हम्म।
इसकी वजह यह है कि वो लोग कंफ्यूज नहीं है।
बिल्कुल।
अगर वो कह रहे हैं कि हमको देश तोड़ के मंदिर बनाना पड़ेगा तो हम बना लेंगे,
बेवजह का ठीकरा जनता पे फोड़ा जाता है अपना नकारापन दबाने के लिए।
हाँ, तो वो वो अपने एजेंडे पर एकदम अड़े हुए हैं।
बिल्कुल सहमत हूँ मैं।
370 से किसी आदमी की ज़िंदगी पर ढेला फर्क ना पड़ता हो, लेकिन उनको करना है तो करना है।
करना है, एजेंडा है।
हाँ, यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर उससे किसी को कोई लेना देना नहीं हो, लेकिन करना है तो करना है। और वो जानते हैं कि इन मुद्दों पर पूरा देश नाचने लगता है।
हम्म।
हमारी लीडरशिप को पता ही नहीं है कि हमारा एजेंडा क्या है। तो कहते थे ना मुक्तिबोध की पार्टनर तुम्हारी पॉलिटिक्स क्या है, तो हम लोगों को भी पूछना पड़ेगा कि नेता तुम्हारी पॉलिटिक्स क्या है।
पॉलिटिक्स क्या है,
तो पहले ये बताओ, फिर वोट की बात करो।
और बुद्धिजीवियों की तो वहां खैर जरूरत ही नहीं है।
नहीं, ज़रूरत से ज़्यादा ना उनको पता ही नहीं है कि हमको चाहिए कि नहीं चाहिए। वो देखिए, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी अच्छा संस्थान या कोई भी आंदोलन जो है ना, बिना आइडियोलॉग के खड़ा नहीं हो सकता है। आपको बताने वाले तो हों कि आप जा कहाँ रहे हैं, आप ऐसा करके पहुँचेंगे कहाँ। वहाँ उनको लगता है कि हम अपने आप में संपूर्ण हैं, हम ही कार्ल मार्क्स हैं, हम ही गांधी हैं, हम ही पेरियार हैं, हम ही बुद्ध हैं।
हाँ अपने आप में बिल्कुल।
तो ऐसा तो कोई नहीं होता। तो लेकिन अगर आप और अच्छा, ये इन लोगों की समस्या ये है कि अपने आसपास भी ऐसे ही लोगों की टोली रखते हैं जो उनको बताते रहते हैं कि सर आप ही पेरियार हैं, आप ही बुद्ध हैं, आप ही अंबेडकर हैं, और उनको ये महसूस होने लगता है कि धीरे धीरे मैं ही हूँ। वो तो चुनाव का नतीजा आता है तो पता चलता है कि मैं तो कहीं था ही नहीं, कुछ भी नहीं था, आपको लोगों ने ठग लिया। तो ठगों से घिरे हुए लोग जो है ना, जनता को ईमानदारी का पाठ नहीं पढ़ा सकते।
अपने नेताओं को पहले राजा रानी, उसके बाद देवी देवता की तरह पूजने वालों को यह बात क्लियर कट समझ लेनी चाहिए कि बीजेपी का विरोध करके आप भावनाएं तो पैदा कर सकते हैं, लेकिन बताना पड़ेगा आपको कि जब हम होंगे तो क्या-क्या नहीं होगा और क्या-क्या होगा। लाइन खींचनी पड़ेगी कि मंडल के साथ हो या कमंडल के साथ। एक इंटरव्यू में ऐसी शख्सियत के साथ सारी बातें नहीं आ सकती, क्योंकि जितना पूछा जाए उसका उत्तर आपको मिलेगा ही। खैर, हम कोशिश करेंगे कि लगातार इस तरह के इंटरव्यू से आपको रूबरू कराया जाए ताकि काफी हद तक लाइन क्लियर हो सके। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान।